नमस्कार, मैं हूं काजल मिश्रा, स्वागत है आपका N1Live पर। आइए नजर डालते हैं हिमाचल प्रदेश की मुख्य खबरों पर। मनाली से लेकर मंडी तक बर्बाद हुए मंडी कुल्लू मनाली फोर लेन का जायजा लेने के लिए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी पहली अगस्त को आएंगे हिमाचल। हवाई मार्ग से मंडी पहुंचेंगे केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और उसके बाद मनाली तक सड़क मार्ग से होते हुए फोर लेन को हुए नुकसान का लेंगे जायजा। उनके मंत्रालय ने इस बाबत एनएचएआई को जारी कर दिए आदेश। पहले ही वरिष्ठ आईएएस अधिकारियों की कमी से जूझ रही है हिमाचल सरकार। ऐसे में दो सीनियर आईएएस अगले तीन दिन के बाद हो रहे रिटायर। अगले पांच महीने में पांच और आईएएस अधिकारी होंगे सेवानिवृत्त। कुल मिलाकर इस साल सात आईएएस अधिकारी होने वाले हैं रिटायर। इससे आने वाले दिनों में सुक्खू सरकार के समक्ष अफसरशाही का गहराएगा संकट। प्रदेश में लगातार जारी है बारिश का कहर। लैंडस्लाइड से फिर बंद हो गया है रामपुर के ब्रौनी खड्ड में नेशनल हाईवे। इससे किन्नौर जिले व सीमा क्षेत्रों का अन्य भागों से कट गया सड़क संपर्क। वहीं आसपास के हजारों लोगों की भी बढ़ गई है परेशानियां। भारी बारिश के चलते पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया हाईवे। कीरतपुर से नेरचौक तक फोर लेन को वाहनों के लिए खोलने को लेकर परियोजना निदेशक ने उच्च अधिकारियों को भेजा है प्रस्ताव। एनएचएआई की एक्सपर्ट कमेटी जल्द फोर लेन का करेगी निरीक्षण। इसके बाद ही फोर लेन खोलने पर लिया जाएगा निर्णय। पहले निर्माण कार्य के चलते फिर बरसात के कारण पिछले दो माह से बंद किया गया है फोर लेन। कालका शिमला नेशनल हाईवे पर गाड़ियों के शोरूम के पास पहाड़ी के दरकने का लगातार जारी है सिलसिला। सड़क के ऊपर से लगातार खिसक रहे पहाड़ व मलबे के कारण जहां पहाड़ों पर बने मकानों को पैदा हो गया खतरा, वहीं सड़क से नीचे बने गांवों के भी कुछ मकान कभी भी आ सकते हैं खतरे की जद में। पहाड़ों के खिसकने के कारण सड़क पर गिर चुकी है बड़ी बड़ी चट्टानें। श्रम विभाग की ओर से आयोजित किए जाने वाले रोजगार मेलों में अब ऑनलाइन माध्यम से भी होंगे इंटरव्यू। क्यूआर कोड स्कैन कर गूगल फॉर्म भरकर पंजीकरण करवा सकेंगे अभ्यर्थी। इंटरव्यू के लिए कंपनियां भी जुड़ेंगी ऑनलाइन। कांगड़ा के नगरोटा बगवा में आयोजित रोजगार मेले में श्रम विभाग ने पहली बार ट्रायल के तौर पर किया यह प्रयोग, जो रहा कामयाब। कांगड़ा जिले के बनखंडी में प्रदेश का सबसे बड़ा चिड़ियाघर स्थापित करने का साफ हो गया रास्ता। केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण ने इसे लेकर दे दी है प्रारंभिक स्वीकृति। इस संबंध में मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने जारी किया बयान कि इस चिड़ियाघर में रखे जाएंगे प्रदेश और अन्य क्षेत्रों के मूल वन्यजीव। इससे प्रदेश में पर्यटन को मिलेगा बढ़ावा। अब लंबे रूटों पर मनाली से चलेंगी एचआरटीसी की बसें। 19 दिन बाद लोगों को मिल रही है बड़ी राहत। बाढ़ से एनएच और अन्य सड़कें ध्वस्त होने से लंबे रूटों की बसें थी बंद। एचआरटीसी ने मनाली से शुरू कर दिया है बसों का संचालन। हिमाचल में वन विभाग अगस्त की शुरुआत के साथ ही पौधारोपण अभियान का करेगा आगाज। इस बार दो तरफा अभियान छेड़ने का प्लान विभाग ने किया है तैयार। इनमें एक तरफ खाली पड़ी जमीन पर रोपे जाएंगे पौधे। मुख्यमंत्री ग्रीन कवर मिशन के तहत चलाया जाएगा यह अभियान। इस अभियान के तहत दो सौ सत्तावन हेक्टेयर भूमि का किया गया है चयन। प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में शनिवार को भारी बारिश का जारी हुआ है येलो अलर्ट। 30 जुलाई से कुछ राहत मिलने के हैं आसार। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला ने 30 जुलाई से मानसून की रफ्तार सुस्त पड़ने का जताया है पूर्वानुमान। वहीं 4 अगस्त से फिर भारी बारिश का दौर शुरू होने की है संभावना। तो ये थी हिमाचल प्रदेश की अब तक की मुख्य खबरें। ऐसी तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए N1Live.